अपना सकते हैं।
हम्म।
हाँ यदि मुख्यमंत्री जी नहीं हम लोग पर ध्यान देंगे तो।
हम्म।
हम लोग हम लोग मिलेंगे मुस्लिम नेताओं से, धर्मगुरुओं से।
हम्म। हम्म।
हाँ कि हमारी इस तरह की मदद की जाए।
हम्म।
सरकार नहीं मदद कर रही है, ना हमारी कम्युनिटी मदद कर रही है।
हम्म।
जी।
चलिए हम्म।
आप ऐसा पूरे ज़िले में है कि वो लोग गरीबों की मदद करते रहते हैं तो इसलिए गरीब उनको मसीहा मानते ही हैं।
हम्म। हम्म।
हम तो स्वयं बच, यदि ज़िंदा है तो हम लोग बचे हैं। आज हमें उनकी कमी महसूस हो रही है कि यदि वो पावर में रहते तो हमारी मदद करते, पावर में रहते तो हमारी मदद करते।
हम्म। हम्म। अच्छा, धर्म परिवर्तन को लेकर के एक बड़ा मामला सामने आया है कि आप लोग धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं।
हमें लगता हम हम हमें ये देखा कि तीन लाख लोग गए थे उनके अंत्येष्टि में, तो एक एक समाज मुस्लिम है कि कितनों प्रताड़ित किया जाता है तो वो समाज अपने बिरादरी की मदद करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
हमारे यहाँ के विधायक जी थे, आ, उनका परिवार था, उन लोगों ने मदद किया, आज जिंदा है तो उनके आज आज ऐसा फिर लगता है कि हमें उनकी जीने के लिए मदद की जरूरत पड़ती है।
हम्म। हम्म।
अब क्यों ना हम
करते हैं। ऐसे में आपके माता पिता पूरी तैयारी बना चुके हैं कि अगर मुझे न्याय नहीं मिला तो मैं धर्म परिवर्तन कर लूँगा। क्या ऐसा होना चाहिए?
नहीं सर, जैसे हमारी बात सुन लें, हमारी जो मुख्यमंत्री जी हैं योगी जी, हम हम उनसे गुहार करते हैं माननीय।
मित्रों नमस्कार, हमारी मौजूदगी है इस समय gazipur में और gazipur में एक परिवार हमसे मिला है जो कि पीड़ित है और पीड़ित है इस हद तक कि धर्म परिवर्तन करने पे ये लोग आ गए हैं। आइए बातचीत करते हैं और जानते हैं कि क्या किस प्रकार का मामला है, क्या मामला है।
सर हम नसीराबाद मोहम्मदाबाद तहसील के गांव के मनोज कुमार राय निवासी हैं और 2009 में हम लोग के साथ पुलिस से मिलकर पट्टीदारों ने हम लोग को मारने का प्रयास किया, जिसमें हमारी पत्नी की मृत्यु उनके समय से हो गई थी।
हम्म। हम्म।
उस समय बच गई वो माननीय विधायक जी के लोग जो थे, उनके निर्देश पे हम लोग की काफ़ी मदद की, उनकी वजह से आज हम लोग ज़िंदा हैं।
हम्म।
तब से हम लोग को गांव छोड़ना पड़ा और किसी तरह जीविका उपार्जन वर्तमान में हम लोग कर रहे हैं, जी खा रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
तो यहाँ के भ्रष्टाचार जो अधिकारी तंत्र हैं इतना जुड़े हैं कि उनको यदि आप पैसे रुपये नहीं देते हैं तो आपका का जीविका उपार्जन करना मुश्किल है। उसी के तहत हमारी पत्नी विरोध करती रही कि हम नहीं दे पाएंगे।
अच्छा, शुरुआती जो विवाद हुआ था आपका, आपके ही परिवार से हुआ था, पटीदारों से?
हाँ, पटीदार थे, पटीदार थे हमारे, हमारे पटीदार थे।
हम्म। क्या मामला था, किस चीज़ का विवाद था?
ये ज़मीन का था कि हम लोगों को मार दें और मार के पूरी ज़मीन हड़प लें।
हम्म।
आ, हमारे परिवार में मैं, मेरे बच्चे और मेरी पत्नी ही हैं।
परिवार में कौन कौन है आपके? हम्म।
जी।
कितने ज़मीन का मामला था?
बावन बीघा ज़मीन है, अभी अभी तक वो सदर एसडीएम के अधीन है, परती पड़ा हुआ है ज़मीन।
हम्म।
हाँ, छः बीघे बाग भी हैं।
हम्म।
हाँ, बाग को प्रशासन तोड़कर या किसी की मदद से अनलीगल तौर पे उसको बेचती है। अच्छी बाग है।
हम्म।
बावन बीघा ज़मीन हमसे बेदखल है अब तक।
हम्म।
जी, बंटवारा का मुकदमा यहाँ वहाँ न्यायालयों में चल रहा है, आज बाईस वर्षों से चल रहा है और सारी ज़मीन एसडीएम सदर के अधीन है, हमारी जब्त की हुई है।
हम्म। हम्म। हम्म।
जी, जिस पर अंश का कोई विवाद नहीं है कि हमारी ज़मीन नहीं है।
हम्म।
और हम लोगों को प्रशासन ने बीच बीच में शासन के निर्देश पे रहने के लिए कोई जगह नहीं थी तो काशीराम आवास भी अलॉटमेंट किया गया।
और उसमें हम लोग अभी रह रहे हैं वर्तमान में। और उसके बाद जो है हम लोग जीविका उपार्जन का जो काम करते हैं, हमने बच्चों को पढ़ाने का प्रयास किया कि अपने पढ़ाएं, तो वहाँ gazipur प्रशासन में इतना भ्रष्टाचार है कि आपको कहीं जीने का रास्ता मुश्किल है बिना पैसे दिए हुए। करोड़ों की वसूली है दो विभाग से, एक पुलिस विभाग से, एक आरटीओ के विभाग से, करोड़ों की वसूली है। अब उसका मेरा पत्नी, चूँकि मेरी पत्नी जिंदा बच गई, एक संघर्षशील थी और समाज ये पीड़ित भी नहीं थी, तो सब कभी कभी समाज हित में भी जिस जिस क्षेत्र में हमारा नुकसान होता उस, उसमें आवाज़ उठाती थी, जिसका शिकार हाल ही के दिनों में हम लोग ने काफ़ी हुए और गए थे महामहिम राज्यपाल महोदय के यहाँ। हम लोगों ने मृत्यु की इजाज़त भी अपनी पीड़ाओं को लेकर मांगा, ज़मीन को लेकर हमारे ऊपर तमाम प्रशासन द्वारा जब भी मांगने जाती है तीन सौ तिरपन पाँच सौ छः लाख दो। मेरी पत्नी कई बार बिना कोई मुकदमे में जबरन प्रशासन ने जेल में भेजा। हाल ही के दौर में दो बार जेल भेजा, पूरे परिवार को जेल भेजा, अंडर में रखा। जेल में हम लोगों ने अन्न जल त्याग दिया न्यायिक जांच की मांग को लेकर। उसके बाद जो है इन लोगों ने अलग अलग जेल ट्रांसफ़र कर दिया। मेरी एक बेटी आईएएस की तैयारी करती है, बच्चों तक को दो बार फंसाने का प्रयास किया, इसको तीन सौ छियासी में फंसाया झूठा।
अच्छा, क्या बात है कि पूरे जिले प्रशासन का आप लोगों से नहीं बनती और इस प्रकार से प्रतिक्रिया दी जा रही है?
उस समय उस समय उस समय एक मामला था जो प्राणघातक हमला था, उस पर प्रशासन की वो थी और मेरी पत्नी उसको लेकर काफ़ी अभी तक आज तक हमारी तहरीर पे मुकदमा दर्ज नहीं है, जो हम लोग चोटिल हुए हैं दो हज़ार नौ की, और जिसके कारण से पंद्रह साल से हम लोग घर छोड़ रखे हैं। एक कश्मीरी पंडित छोड़े, एक हम छोड़े, अपने घर नहीं रहते हैं। या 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 पुलिस प्रशासन भी अपने रिपोर्टों में प्रस्तुत।
अच्छा, उस उस समय जो प्राणघातक आपके पत्नी पे हमला किया गया था तो कौन मददगार कौन साबित हुआ था?
ये महन के लोग जो थे उन लोगों की मदद से, ये हमारे यहाँ के विधायक जी थे, आ, उनका परिवार था, उन लोगों ने मदद की। आज जिंदा है तो उनके आज आज ऐसा फिर लगता है कि हमें उनकी जीने के लिए मदद की जरूरत पड़ती है। अब क्यों ना हम एक कम्युनिटी की तरह हम लोग को टारगेट किया जा रहा है।
हम्म।
हमारा कोई समाज हमारी मदद नहीं, कोई समाज कोई ना हमारे ना उस समय आया ना आज आया।
अच्छा, कौन से विधायक जी मदद किए थे?
मोहम्मदाबाद के जो mukhtar ansari जी थे उस समय उनके कोई प्रतिनिधि थे, वो पूरा इलाज कराए। हम लोग तो काफ़ी बेहोश और हम लोग को तो होश ही नहीं था कि हम क्या करें उस समय। और ना ही हमको हमारे कोई हमारी जात के हमारे गांव वाले किसी ने मदद किया, किसी ने नहीं किया। आज तक हमारी किसी गांव वाले ने किसी जात ने मदद नहीं की। अब हमारे बहुत बड़े दुश्मन अभी सोलह दिन जेल में किडनैप करके, प्रशासनिक किडनैप करके डाला गया पूरी बच्ची तक को, जो कि इतनी नियत गिरी हुई है कि आईएएस ना बन जाए ये लड़का, ये परिवार आगे ना बढ़ जाए।
अच्छा, कितने साल पहले का मामला है जब आपके
ये दो हज़ार नौ, तेईस सात दो हज़ार नौ से हम घर छोड़ रखे हैं।
हम्म और ये उसी समय घटना घटित होती है, उसी समय विधायक जी मदद करते हैं।
तेईस जी जी, और हाँ, उनके ये जेल में थे, चूंकि महन के लोगों लोग उठा के ले गया, उनके थ्रू यह मामला आया था और वो काफ़ी मदद की है हमारी। हाँ, हम लोग की, हम लोग तो उस समय एकदम असहाय थे, मृत्यु की सैया पे मेरी पत्नी पड़ी थी तीन दिन तक। अभी तक वो मुकदमा नहीं लिखा गया हमारा, अभी तक हमारी तहरीर पे। वो सेशन ट्रायल चल रहा है, मगर वह
क्या मदद किए थे mukhtar ansari?
इलाज कराए थे हम लोग का, हम लोग का इलाज कराया था काफ़ी।
जी।
अच्छा, क्या कारण है कि gazipur की जनता जब उनसे सवाल पूछा जाता है कि पैंसठ मुकदमे, सुनिए, पैंसठ मुकदमे मु- mukhtar ansari पे दर्ज थे और उन्हें लोग मसीहा कहते हैं, क्या कारण है?
हमेशा उनके जो कार्य क्षेत्र में लोग दुश्मन होंगे उनसे दुश्मनी होगी, हर जगह होती है, मगर अ, हम तो कमज़ोर थे, असहाय थे, हमारे साथ किया है।
हम्म। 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 हम्म।
आ, ऐसा पूरे ज़िले में है कि वो लोग गरीबों की मदद करते रहते हैं, तो इसलिए गरीब उनको मसीहा मानते ही हैं।
हम्म। हम्म।
हम तो स्वयं बच यदि ज़िंदा है तो हम लोग बचे हैं। आज हमें उनकी कमी महसूस हो रही है कि यदि वो पावर में रहते तो हमारी मदद करते, पावर में रहते तो हमारी मदद करते।
हम्म। हम्म। अच्छा, धर्म परिवर्तन को लेकर के एक बड़ा मामला सामने आया है कि आप लोग धर्म परिवर्तन करना चाहते हैं।
हमें लगता हम हम हमें ये देखा कि तीन लाख लोग गए थे उनके अंत्येष्टि में, तो एक एक समाज मुस्लिम है कि कितनों प्रताड़ित किया जाता है तो वो समाज अपने बिरादरी की मदद करता है।
हम्म। हम्म। हम्म।
और हमारी यदि बिरादरी भी मदद नहीं करे, जहाँ की पुलिस प्रशासन मदद करा है, मेरे पटीदार से हमने घर ही छोड़ रखा है, तो इस तरफ से हम लोग सोच रहे हैं, अभी काफ़ी आहत हैं, सोलह दिन के अनशन, तीन महीने जेल से निकले हैं किसी तरह से, तो हम लोग काफ़ी अपसेट हैं और माननीय मुख्यमंत्री से गुहार करेंगे कि हम उनसे मिलें और हमें रास्ता बताएं, अन्यथा हमारे पास सम्मानजनक मृत्यु की इजाज़त भी है और अन्य भी रास्ते ये हैं।
हम्म। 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 कौन कौन से रास्ते हैं?
अब उसके बाद या तो हमें माननीय मुख्यमंत्री जी रास्ते बताएं, और ये मुझे लगता है कि आज के परिवेश में सबसे ज़्यादा मुस्लिम कम्युनिटी अपनी कम्युनिटी की ध्यान रखती है, एकजुट रहती है, तो कम से कम हमको तो ना समाज का मिल रहा है सहारा, ना शासन का मिल रहा है, शासन उल्टा प्रताड़ित कर रही है पूरे परिवार को लेकर।
हम्म। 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 हम्म।
तो हम लोग काफ़ी इस घटने से आहत हैं और विचलित हैं और सभी
अच्छा, मतलब कि आप लोग मुस्लिम धर्म अपनाना चाहते हैं।
अपना सकते हैं।
हम्म।
हाँ, यदि मुख्यमंत्री जी नहीं हम लोग पर ध्यान देंगे तो हम लोग हम लोग मिलेंगे मुस्लिम नेताओं से, धर्मगुरुओं से, हाँ, कि हमारी इस तरह की मदद की जाए।
हम्म। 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 हम्म।
सरकार नहीं मदद कर रही है, ना हमारी कम्युनिटी मदद कर रही है।
हम्म।
जी।
चलिए आगे बढ़ते हैं। क्या नाम हुआ आपका?
सुमन राय।
क्या कहेंगे धर्म परिवर्तन को लेकर के बड़ा बयान दे रहे हैं कि मतलब अगर मेरी मदद नहीं की जाएगी तो हम धर्म परिवर्तन कर लेंगे।
ये तो सरकार, हम तो माननीय जी से यही गुहार लगाएंगे बार बार। मैं तो वहाँ गई भी, लेकिन हमको उनके तक पहुँचने नहीं दिया जाता है।
हम्म। हम्म।
अगर वो हमारी आवाज़ को सुन सके तो वो जो एक मतलब हमको सहयोग करे तो ठीक है, नहीं तो हम अपना जैसे भी हो जीने के लिए तो कोई न कोई रास्ता अपनाना पड़ता है ना सर।
हम्म। हम्म। अच्छा, आपके पति से जब हमारी बात हो रही थी तो आपके आंसू छलक रहे थे। क्या कुछ अभी तक जीवन में किस प्रकार से कैसे क्या हुआ है?
सर, जीवन में हमको शासन प्रशासन से हमेशा भय रहता है और कभी भी मेरी हो सकती है और मेरे परिवार की, इसलिए हमको बार बार इसका चिंता सताया जाता है कि मेरे बच्चों को मैं यही उम्मीद की थी सरकार से, जो भी सरकार आए, कि मेरे बच्चे पढ़ लिख जाए।
हम्म। हम्म। हम्म।
मैं तो जितना पीड़ा सहना था मैंने सह लिया, लेकिन मेरे बच्चों पर वो आँच ना आए।
हम्म।
लेकिन जो मैं आवाज़ उठाती हूँ उस आवाज़ को मेरे बच्चों तक उसमें घसीट दिया जाता है।
हम्म।
इसलिए मैं इसमें हमेशा लेके ये चिंता में रहती हूँ कि सरकार तो ठीक है, कोई भी सरकार रहे, लेकिन मेरी सुनवाई नहीं हो रही है कि मेरी मेरे बच्चों पर मैं बार बार गुहार लगाई कि मुझको सुरक्षा सुरक्षा तक नहीं दिया जा रहा है।
हम्म।
2009 से मैं सुरक्षा की गुहार लगा रही हूँ।
हम्म।
नहीं सुरक्षा मिला मिलता है। दो दो दिन एक दिन के लिए मिलता है, वो सुरक्षा हमारे पर खुद मुकदमा दर्ज करवा देती है।
अच्छा, सरकार के द्वारा जीरो टॉलरेंस की बात की जाती है, भ्रष्टाचार मुक्त प्रदेश की बात की जाती है, ऐसे में ऐसी प्रतिक्रिया?
हम तो नहीं देख रहे हैं कि भ्रष्टाचार मुक्त है, हम तो उसमें हमको तो उसी में घसीटा जा रहा है सर।
अच्छा, क्या कारण है कि आपके परिवार का, चार लोगों का ये परिवार है और जिला प्रशासन से नहीं बनती?
जिला प्रशासन से हमारी बनती है, लेकिन जिला प्रशासन हमसे नहीं बन को का हमसे नहीं बनती है।
हम्म।
वो चाहती है कि हम वो जो करें वो करने दें उनको। हमसे मतलब ये है कि हम उन उनसे जो हम मांग रहे हैं हमको दो, हमसे वो मांगते हैं उनको दे दे तो हम सही है, और अगर ना हम दे, भ्रष्टाचार में हम सम्मिलित न रहे तो हम गलत हैं, हम हमारा हर चीज़ गलत है।
हम्म। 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 मतलब क्या मांग होगी, प्रशासन आपसे क्या मांग करती है?
प्रशासन हमसे जब हम रास्ते रोड पर हमारा गाड़ी चलती है तो कहती है आरटीओ साहब कि हमको पैसा दो, अपनी गाड़ी चलवाओ।
कौन सी गाड़ी चलती है आपकी?
ट्रक है मेरी गाड़ी, ट्रक चलाते हैं मेरे पति किसी से लेके, और एक गाड़ी जो है अभी हाल में लिए थे तो मेरी बेटी के नाम से ट्रांसफ़र नहीं हो पाया था।
हम्म। हम्म। तो क्या गलत तरीके से आपकी गाड़ी चलती है, ओवरलोड चलती है, कैसे के?
नहीं, अंडरलोड हमारा पूरा गा, गाड़ी का कागज़ ओके रहता है तब हम चलवाते हैं, नहीं तो हम नहीं चलवाते हैं।
हम्म, तब फिर तब फिर क्यों आरटीओ आपसे पैसा मांगेंगे?
आ, वो सिस्टम बनाई है ना वो कि मतलब जो भी है आप पैसा दोगे तो आप चलोगे, ओवरलोड का लो तो लेती ही हैं, प्लस अंडरलोड का इसलिए कि वो हम जो भ्रष्टाचार के खिलाफ देते थे कि ये बार बार हमसे पैसा वसूली करने की मांग करती हैं, तो इससे वो रंजिश खा के खुंदक खा के हमारी गाड़ी को बार बार टारगेट करती थी।
हम्म। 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 हम्म, केवल एक ही कारण है कि मतलब आपकी गाड़ियों का संचालन ना हो रोड पे, इसलिए आपको परेशान किया जाता है?
जी, ये कारण उनका ये है कि ये भ्रष्टाचार के खिलाफ खड़ी ना हो, बस।
हम्म।
हमको जो कर रहे हैं हमको जिला में करने दो, आप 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 भले ना चलाओ, हम चलवाएंगे, उस पर आप ना आवाज़ उठाओ।
चलिए इनके पति से थोड़ा सा एक बार फिर से बात करेंगे।
हम जद्दोजहद ज़िंदगी की जीवन जी रहे हैं। इस समय इतना आतंक है, योगी जी कहते हैं कि जीरो टॉलरेंस है, मैं न्यायिक जांच कराए मैं सबूत दूंगा कि नहीं मिलते।
मिले हैं आप योगी जी से कभी?
अफसोस, दसों बार हम लोग उनसे गए कि हमारे स्टेट के मुखिया हैं, बड़ा उनका अच्छा नाम है कि एक्शन लेते हैं, मगर वो देख नहीं पाते हैं।
क्यों नहीं मिलते आप? हम्म।
मुझे लगता है, मुझे लगता है कि देख नहीं पाते हैं नीचे स्तर पे, उनको जानकारी नहीं है अच्छी तरह से।
हम्म। हम्म। चलिए थोड़ा सा इनकी बिटिया से बातचीत करेंगे। आपके माता-पिता काफ़ी परेशान हैं और कहीं ना कहीं मुकदमे का शिकार आप भी हुई हैं, क्या कहना चाहेंगे?
जी सर, मुझे मेरी मम्मी या ए आर टी ओ मैम के लिए के ख़िलाफ़ और यहाँ पुलिस प्रशासन के ख़िलाफ़ कि यहाँ अवैध वसूली हो रही है, डेढ़ सालों से बैठती थी और हम मेरी गाड़ी से भी मांगने की कोशिश की उन्होंने, बट मेरी मम्मी ने नहीं दिया और उन्होंने कंप्लेन कर दिया इस इसके लिए कि वो पैसे मांगती हैं गाड़ी रोड पे चलाने के लिए, क्योंकि अदर्स लोगों से भी लेती हैं, तो चाहती हैं कि हम भी देना ही देते हैं तो हमको हमारी गाड़ियाँ लोड नहीं होने देती हैं, हमको रोड पे चलने नहीं देती हैं।
हम्म। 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 हम्म।
इसके लिए इन्होंने गुहार लगाई तो इन लोगों ने हमारे ऊपर ही उल्टा एक्शन ले लिया। हम इसके लिए लखनऊ भी गए माननीय राज्यपाल जी से मिलने, तो हम हमारी मुलाकात भी अट्ठाईस दिसंबर को, उन्होंने ऑर्डर भी दिए थे यहाँ पे और बात भी किया था, बट उस उसका उल्टा ही रिएक्शन हमारे ऊपर हो गया सर कि हम जब यहाँ आए तो डीएम और एसपी सर से उस टाइम वार्ता हुई और उन लोगों ने बोला कि हम इस मैटर में कुछ नहीं करेंगे और हमको बंधक बना लिया उसी दिन से सर।
हम्म। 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 हम्म।
और अठारह की रात को हमने फिर जाने का कोशिश किया, एक एक दिन एक बार सोलह की रात को हम जाने की कोशिश किए तो हमको औड़िहार से पुलिस प्रशासन द्वारा हमारे जो घर के बाहर लगाई हुई थी फोर्स, उसके द्वारा उठा के लाया गया घर में और एनकाउंटर करने की भी रास्ते में कोशिश की गई।
हम्म। हम्म।
एटीन जी, मेरे पूरे परिवार का, मेरी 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 माता जी और मेरे पापा का।
अच्छा, आपका? हम्म। हम्म।
और फिर एटीन को भी हमने जाने की कोशिश की तो हम चाहते हैं सर उस आ, इस इन सब चीज़ों की न्यायिक जांच हो।
हम्म। हम्म।
आ, उस टाइम भी हमको ला के यहाँ पे रख दिया गया कि हम आपके आ, आप घर में रहिए, हम आपकी सुरक्षा में लगे हैं, बट वो उन्होंने हमको नज़रबंद कर रखा था सर छः से लेके बीस तक के बीच में। और बीस को हमको पता चला सुबह ये लोग आए घर में, महिला फोर्स और जेंट्स पुलिस दोनों सर अंदर घर के घुस गए एकदम अंदर तक रूम के, और हमको हमको गिरफ्तार किया।
हम्म। हम्म।
हम हम लोग अभी ढंग से कपड़े में भी नहीं थे सर, हाफ हाफ कपड़े में थे सब, पापा मेरे अंडरगारमेंट्स में थे।
हम्म।
ऐसे ही हम लोगों को लेके जाया गया। हम लोगों को कम से कम कपड़े तो पहनने का मौका दिए होते, चाहे जो भी जैसे भी उन लोगों ने किया, ज़बरदस्ती की चाहे जो भी किया।
आप आप सभी एक ब्राह्मण परिवार से बिलोंग करते हैं, ऐसे में आपके माता पिता पूरी तैयारी बना चुके हैं कि अगर मुझे न्याय नहीं मिला तो मैं धर्म परिवर्तन कर लूँगा, क्या ऐसा होना चाहिए?
नहीं सर, जैसे हमारी बात सुन लें, हमारी जो मुख्यमंत्री जी हैं योगी जी, हम हम उनसे गुहार करते हैं माननीय जी से कि हम हम कई बार उनसे मिलने की कोशिश की है दस बारह बार कि हमारी बातें सुन ले वो और इस पे एक न्यायिक जांच बिठाएं हर चीज़ पे, इसकी प्रॉपर न्यायिक जांच हो जाए तो हम हम क्यों ऐसा करेंगे।
हम्म। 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 हम्म।
नहीं सर, ऐसा कुछ नहीं करेंगे हम।
हम्म।
अगर हमारी बातें सुन ली गई, न्यायिक जांच मिल बिठाई गई तो हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे सर।
हम्म। अच्छा, जिस प्रकार से मामला चल रहा है 2009 से लेकर के और ये 24 है, 15 साल बीत गए, क्या अभी तक आप लोगों को सांत्वना मिली इस मामले से?
नहीं सर, जब भी हम ऊपर जाने की कोशिश किए, कुछ ऑर्डर भी नीचे आए तो यहाँ के पुलिस प्रशासन ने बहुत परेशान किया सर हमें, स्टार्टिंग से ही बहुत परेशान किया है।
हम्म। क्या लगता है, उम्मीद उम्मीद क्या लगती है कि आगे न्याय मिलेगा आप लोगों को?
कुछ कुछ सर अगर बातें अच्छे लेवल तक गई, अगर योगी जी इस बात को सुने और उन्होंने संज्ञान में लिया मामला, तो शायद बातें सही हो जाएं सर, चीज़ें सही हो जाएं, उनके ऊपर कार्रवाई करें, न्यायिक जांच हो। तो सर हम हम मुझे बीस तारीख को हम लोगों को जेल में ले जाया गया था, तो हम लोगों ने वहाँ न्यायिक मजिस्ट्रेट के सामने कहा था सर कि हम हमारे साथ गलत हुआ ये ये चीज़ें, उन्होंने जानते हुए भी हमको हिरासत में लिया और तो हमने हमने कहा कि सर हम अब हम जीना नहीं चाहते, क्योंकि सर मेरी पढ़ाई बर्बाद हो गई पूरी, मैं पढ़ती थी, मुझे क्या जॉब मिलेगा, मुझे फर्जी मुकदमे में फंसा दिया गया, मैं उसकी न्यायिक जाँच चाहती हूँ सर।
हम्म। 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 कहाँ पढ़ाई करती हैं आप?
सर मैं इलाहाबाद में पढ़ाई करती हूँ।
किस क्लास में है?
एमए करती हूँ सर मैं।
एमए करती हैं। क्या बनने की तैयारी है?
जी। आईएएस।
आईएएस बनेंगी।
जी सर।
तो देखिए ये भी आईएएस बनना चाहती हैं, कहीं ना कहीं जब डीएम पद को धारण करेंगी तो ये शासन प्रशासन से क्या सीखेंगी। माता पिता हैं इनके, इनके दावे थे कुछ ऐसे कि मतलब अगर मुझे न्याय नहीं मिला, मुझे इंसाफ इंसाफ नहीं मिला तो हम धर्म परिवर्तन करेंगे। जानने के लिए हम लोग इनके पास आए हैं। बात जब इनसे mukhtar ansari की करते हैं तो इन्हें दो दो हज़ार नौ का वाकया याद आ जाता है, जब 2009 में mukhtar ansari इनकी मदद किए थे, इनके पत्नी को मार दिया गया था, ये कोमा में चली गई थी और उस समय mukhtar ansari इनकी मदद किए थे, दवा कराए थे। चलिए मित्रों, इस मामले से संबंधित आपकी क्या राय है कमेंट करके जरूर बताइए। मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में नई खबर के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।